हेलो एरिवन वेल्कम टो एक जाम फरम एक जाम फरम के आज इस वीडियो में 25 जनौरी 2020 से करेंट पैस के कोशन डिसकस करेंगे और आज इस वीडियो को जो पीडियो फाइल है आपको नीचे डिस्क्रिप्सन बाक से मिल जाएगा आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं अब कैसे डिटेल में कोशन वीडियो में रहते हैं उसी प्रकार से ऐब आपको वीडियो फाइल में मिलेंगे तो चलिये शुरू करते हैं अब आज क्या वीडियो आज के फ़ेला कुशन है हाली में सुभाज चंद्र बोस आपदा प्रबंदन प्रुसकार संस्थान सेंड़ी में किस राजी को दिया गया है तो जो सुवास चंद्र बोस आपदा प्रवंदन पुरुसकार है यह संस्थान सेनरी में दिया गया है उत्राखंड राजी को यह जो पुरुसकार हर साल 23 जनौरी को भारस सरकार के द्वारा नेता जी सुवास चंद्र बोस के जियनती पर दिया जाता है जो कि इस साल संस्था रहान सेंरी में उत्राखंड राजी को जब कि ब्यक्तिकत सेंरी में कुमार मुर्णन सिंह को दिया गया है। उत्राखंड राज की राधानी है देहरादून उत्राखंड राज के मुख्य मंत्री है त्रिवेंदर सिंगरावत उत्राखंड राज की राजी पाल है बेबी राधानी मोरी उत्राखंड राज की रादानी देहरादून में इस्तित है भारती वन सर्वेट च्छार्ड का मुख्याल है हाली में उत्राखंड राज ने करसे भूमे लिज्जी नीती को लागू किया यानि की यहां के जो किसान ने अपनी भूमी को किसी भी संस्था, आर्गेनाजेशन, एंजियो, फर्म या कंपनी को किराय पर दे सकते हैं उत्राखंड राज का जो हरिद्वार सहर है यहां से लोग सभासानसद हैं, मेंबर आप पार्लेमेंट हैं रमेश, पोख्रियार, निसंथ, जो कि वरतमान में केंद्री, मानो, संसादन, विकास, मंत्री हैं यानि की भारत के सिच्छा, मंत्री हैं उत्राखंड राज में जीम कॉर्बेट नेशनल पार्क, गोविंद वन्नेजीू बिहार नेशनल पार्क, राजाजी नेशनल पार्क, फूलों की घाटी नेशनल पार्क, तथा नंदा देवी नेशनल पार्क इस्तित हैं भारत का पहला नेशनल पार्क है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जिसको 1936 में राष्टी पार्क का दरजा दिया गया था जो कि उत्तराखंट राज के नैनी तालजिले में इस्तित है कोशन नमबर दो है हाली में इस्तित के द्वारा किस हिमन वाइट रोबोट को प्रद्रसित किया गया है तो हाली में इस्तित के द्वारा ब्योम मित्र नाम का एक रोबोट बनाया गया है आप जो फोटो में देख रहे हैं यह है इसरो के द्वारा बनाया गया ब्योम मित्र का ब्योम मित्र नाम का एक रोबोट ब्योम मित्र जिसका इंगलिस में नाम होगा Friend in the Sky अंत्रिच मित्र यह जो ब्योमित्र नाम का एक अर्दमानो रोबोट है इसको इसरो की द्वारा बनाया गया है जिसको गगन यान मिशन से पहले अंत्रिच में भेजा जाएगा यह चक करने के लिए अगर कोई भी समस्या आती है गगन यान मिशन के दौरान तो उसको किस परकार से ठीक किया जाएगा एक डेमो के तौर पर अर्दमानो रोबोट जिसका नाम है ब्योमित्र आकास अंत्रिच में बेजा जाएगा गगन यान मिशन के लिए गगन यान मिशन जो की इसरो का एक मिसन है जिसके द्वारा दिसंबर 2021 तक तीन भारतियों को अंतरिच में बेजा जाएगा जिसके लिए भारत सरकार ने 10,000 करोन रुपे का बजट अलोकेट किया है गगणयन मिसन को G.S.L.V.M. के थर्ड राकेट से लांच किया जाएगा इसके अलावार इसरो ने ये भी बोला है कि हम 2030 तक अपना खुद का स्पेश स्टेशन यानि की अंतरिच्च स्टेशन बनाएंगे इसरो ने स्कूली छात्रों के लिए यूबी का नाम का एक कारिकरम चलाया है जिसका पुरा नाम है यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम इसरो अब अपना तीसरा और नया राकेट लांच पैड इस्टेशन बनाएगा तमिन नाडू के कुल सेखर पतिनम में अभी तक इसरो के पास सिर्फ दो ही राकेट लांच पैड हैं जो की दोनों इस्टित हैं आन्द प्रदेश के स्री हर्डिकोटा सहर में अब आपको इसरो के तीन राकेट के नाम याद रखना है कौन-कौन से पी एसलवी जी एसलवी एसलवी पी एसलवी का पूरा नाम है पोलर सेटेलाइट लांच वैकिल जी एसलवी का पूरा नाम है जियो सिंक्रोनर सेटेलाइट लांच वैकिल एसलवी का पूरा नाम है आ 15 अगस्त 1969 को इसरो के वर्तमान में डाक्टर है डाक्टर केसी वान कोशन नमबर तीन है हाली में हसन दियाब को किस देश का नए प्रदान मंत्री चुना गया है तो हाली में हसन दियाब लेबनान देश के नए प्रदान मंत्री बने है यानि कि इस कोशन का सही आंसर है भी जिसके रादधानी है बेरूत लेबनान देश के मुद्रा है पाउंड हाली में अंतराष्टी सिच्छा दिवस यानि की इंटरनेशनल डे अफ एजूकेशन का मनाया गया है जो अंतराष्टी सिच्छा दिवस ये प्रतिवर्स यूनाटन नेसंस के द्वारा 24 जनौरी को मनाया जाता है इस साल इसका थीम था विसे था लर्निंग फार पीपल प्लैनेट प्रास्परटी और पीस लेकिन अगर गर्शन पूछा जाए कि भारत में जो राष्टी सिच्छा दिवस ये कब मना जाता है तो भारत में हर साल राष्टी सिच्छा दिवस मना जाता है 11 नौर्बर को जबकि भारत में राश्टी सिच्छा दिवस मना जाता है हर साल ग्यारा नॉम्बर को और 24 जनॉरी को ही भारत में एक दूसरा दिवस मना जाता जिसका नाम है National Girl Child Day राश्टी बाल का दिवस भारत में हर साल 24 जनॉरी को मना जाता है कोशन नमबर पांच है हाली में Cisco Youth Leadership Award जिसका दूसरा नाम है Global Citizen Pride किसे दिया गया है तो जो Cisco Youth Leadership Award है ये दिया गया है प्रिया प्रकास को ये जो पुरुसकार है Cisco Company के द्वारा दिया जाता है जो कि American Technology Company है जिस अवार्ड का पुरा नाम है Cisco Youth Leadership Award जो कि इस साल दिया गया प्रिया प्रकास को आपके जो पोटो में देख रहे हैं प्रिया प्रकास जो की Health Set Go संस्ता की संस्तापक और CEO है इन्ही को दिया गया है Cisco Company के द्वारा Cisco Youth Leadership Award 2020 Question No.6 हाली में किस के द्वारा ब्लाकचेन तक्नीक पर आधारित एक नए भुगतान प्रणाली बज्र प्लेटफार्म को लांच किया गया है तो जो बज्र प्लेटफार्म नाम का एक नए भुगतान प्लेटफार्म है इसको लांच किया गया है NPCI के द्वारा जो की DLT यानि की Distributed Laser Technology पर काम करेगा जिससे NPCI की पूरी पेमेंट किलरिंग और सेटल्मेंट प्रोसेस Unified Payment Interface यानि की UPI और रुपे कार्ड जैसी सुविधाओं को एक की करत करने के लिए तयार किया गया है तो आपको याद रखना है NPCI के द्वारा एक नए पेमेंट सिस्टम लांच किया गया है जिसका नाम है बजर प्लेटफार्म जो की DLT टेकनालोजी पर काम करेगा NPCI जिसका पूरा नाम है National Payment Corporation आप इंडिया जो की RBI की एक सर्चिटरी कंपनी है यानि की सहाइक कंपनी है NPCI की का मुख्याल है मॉंबाई में NPCI का की स्थापना होई तो यह 2008 में NPCI के वरतमान में CEO और MD है दिली पसबे अब यहां से तीन कोशन पूचे जाते हैं कि जो रूपे कार्ड है भीम अइप है और तीसरा पूचा जाता है UPI इन तीनों को किस ने बनाया है तो रूपे कार्ड भीम अइप और UPI तीनों को बनाया गया है NPCI के द्वारा Question No.7 हाली में मियटन कप में अपूर्भी चंदेला और दिब्यान सिंग पनवा ने कौन सा पदक जीत लिया है तो मियटन कप जो की शूटिंग से रिलेटेड एक प्रत्योगिता है इसमें भारत के अपूर्भी चंदेला और दिब्यान सिंग पनवा ने जीत लिया है स्वार्ण पदक यानि कि इस कोशन का सही आंसर ए इसी प्रतियोलता में भारत की अंजुम मुद्गुल और दीपक कुमान ने जीत लिया है कासि पदक जो मेर्टन कफ है इसका आईजन हुआ आश्ट्रिया देश में आश्ट्रिया देश जो की यूरोप महद्यूप में एक इसकी देश है जिसकी राधानी बियाना आश्ट्रिया की मुद्रा है यूरोप आश्ट्रिया की राधानी बियाना से अब आप तीन संस्ताओं के नामियाद रखना है ओपेक, यूनिडो और इंटरनेशनल एटामिक एनरजी अजनसी इन तीनों संस्तों का मुख्याले है आश्टिया की राधानी बियाना में कोशन नमबर आठ है हाली में परमार्व सच्छम सते से सते मार करने वाली बैलेश्टिक मिसाइल जिसका नाम है गजनवी का सफल परिच्छन किस देश के द्वारा किया गया है तो जो गजनवी नाम की एक बैलेश्टिक मिसाइल है इसको सफल परिच्छन किया गया पाकिस्तान देश के द्वारा यानि कि इस कोशन का सही आंसर है सी जो गजनवी परमाड सच्छम सत्य से सत्य मार करने वाली मिसाइल है इसकी रंज है दो सो नबे किलो मिटर पाकिस्तान देश के राश्पती है आरिफ अलवी पाकिस्तान देश के राधाने इसलामाबाद पाकिस्तान देश के मुद्रह पाकिस्तानी रुप्या पाकिस्तान देश के वरत नाम में प्रधान मंतरी इम्रान खान जिनकी पार्टी का नाम है पाकिस्ताने तहरीक इंसाब पार्टी पाकिस्तान के जो प्रधान मंतरी इम्रान खान इनको जार्डन देश की जो इसलामिक स्ट्रेजिक सेंटर है इसके द्वारा मुस्लिम मैन आपड़ यर 2020 गोसित किया गया है पाकिस्तान देश के पूरवराश्पती जिनका नाम है परव्यज मुसरफ इनको पाकिस्तान देश की कोड़ के द्वारा मुरत डंड की सजा सुनाई गई है देश द्रो के केस में कोशन नमबर 9 है हाली में पांचवाँ महा कभी कनयालाल सेथिया अवार्ड से किसे पदान किया गया है तो जो महा कभी कनयालाल सेथिया अवार्ड है ये दिया गया इस साल अरविंद करस्ना महरोत्रा को यानि कि इस कोशन का सही आंसर है भी आप जो पोटो में देख रही हैं अरविंद करस्न महरोत्रा जो केक लेखक हैं इनी को दिया गया है महा कभी कनया लाग सेंट्रिया अवार्ड जो की हर साल जैपुर साहित उत्सो के दोरान दिया जाता है कोशन नमबर दस है हाली में कितने लोगों की संपत्ति को सत्रू संपत्ति गोसित किया गया है तो हाली में 9400 लोगों की संपत्ती को सत्रू संपत्ती गोसित किया गया है अब हम जान लेते हैं कि सत्रू संपत्ती क्या है और किन लोगों की संपत्ती को सत्रू संपत्ती गोसित किया गया है उन लोगों की संपत्ती को सत्रू संपत्ती गोसित किया गया है जिन्होंने भारत की नागृत्ता गोशड़ छोड़ करके चीन और पाकिस्तान देश की नागृत्ता ले ली है और टोटल हाली में 9400 लोगों की संपत्ती को सत्रू संपत्ती गोशित किया गया है किसके द्वारा ग्रह मंत्राले के द्वारा अब आपको चीन से एक most most important question याद रखना है चीन में हाली में कोरोनो नाम का एक वारेस फैला है जिसकी वज़े से कई लोगों की मरत्ति हो गई है और पूरी दुनिया के जो आने वाले लोग हैं उनके लिए एक अलर्ट भी जारी किया गया है कि वो लोग चीन की यात्रा ना क तो अगर question पूछा जाए कि कोरोनो नाम का जो वारेस है किस देश में फैला हुआ है तो उत्तर होगा चीन देश में question number 11 है हाली में soft bank ने भारत में अपना प्रमुक यानिकी head के रूप में किसे नुप्त किया है तो हाली में soft bank company ने भारत में अपना प्रमुक नुप्त किया है मनोज कोहली को आप जो पोटो में देशना है ये है soft bank इंडिया प्रमुक मनोज कोहली soft bank जो की एक Japanese multinational company है एक investment company में ली ये bank नहीं एक investment company है soft bank का मुख्यालय है टोकियो सहर में टोकियो वहीं सहर है जहाँ पर 2020 के ओलंपिक खेल खेले जाएंगे question number 12 है हाली में बैस्विक बरस्टाचार धारणा सुचकांग 2020 में भारत की रैंक क्या रही तो हाली में global corruption perception index 2019 में भारत की रैंक रही 80 यानि कि इस question का सही answer है C आप को याद रखना है बैस्विक बरस्टाचार धारणा सुचकांग 2019 में भारत की रैंक रही 80 इसमें number 1 देस रहा यानि कि सबसे कम corruption है इस reports के नुसार New Zealand और Denmark में दूसरी नंबर पे रहा Finland तिसरे नंबर पे रहा Singapore इस reports के नुसार पुरी दुनिया में सबसे ज़्यादा corruption है सोमालिया देस में जिसकी रैंक रही 180 तो मेंली तीन question आपको याद रखना है बैस्विक वेश्टाचार धारणा सुचकांग 2019 के नुसार भारत की रैंक है 80 नंबर वन देस है New Zealand और Denmark और सबसे खराब देस है सोमालिया जिसकी रैंक रही 180 यह जो रिपोर्ट है यह जारी की गई है Transparency International के द्वारा जिसका मुख्याल है जर्मनी के बारिलिन सहर में तो यह थे आज के करेंट पेस के question अब आपके लिए question question क्या है कि हाली में मुख्य मंत्री परेटन संबर्धन योजना की सजाजी के द्वारा सुरू की गई है तो इस question का जो सही answer है आपको नीचे comment box में देना होगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लेज इस वीडियो को लाइक कीजे और अपने सभी दोस्तों के साथ जो किसी भी एक्जाम की तैरी करने उनके साथ सेयर कीजे और आज कि इस वीडियो का हम टारिट रखते हैं लाइक्स और सेयर का एक हजार अगर अभी तक आप हमारी चैनल एक्जाम फोरम को सबस्क्राइब नहीं किये तो इसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आंकर लिए ताकि आपको इसी परकार से डेली मॉर्निंग में करेंट परस का वीडियो मिलता है तो फालिली थैंस पर वाचिंग एक्जाम फोरम